नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news में। दर्शकों, महाराष्ट्र की राजनीति में जिस तरीके से uddhav thackeray का खेला हुआ है, ये तस्वीर आप सभी ने देखी। महाराष्ट्र में क्या कुछ होता है आपने देखा, किस तरीके से यहाँ पर जो है एकनाथ शिंदे के पक्ष में जो है शिवसेना पहुंच जाती है, शिवसेना उनकी हो जाती है, तीर कमान उनका हो जाता है और चुनाव आयोग के इस फैसले ने uddhav thackeray को गुस्सैल बना दिया। जी हां, uddhav thackeray ने यहां पर एकनाथ शिंदे को धमकी दी थी, देश के प्रधानमंत्री को भी धमकी देते हुए नजर आए थे। उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि आप चुनाव मैदान में आइए, चुनाव मैदान में आइए, ये तय हो जाएगा कि आखिर में सच कौन है, झूठ कौन है और असली शिवसेना का हकदार कौन है। यानी कि यहां पर चुनाव आयोग के फैसले को पूरी तरीके से uddhav thackeray ने खारिज कर दिया था। लेकिन खबर यह भी है कि सुप्रीम कोर्ट पर uddhav thackeray को भरोसा था और सुप्रीम कोर्ट uddhav thackeray पहुंचने वाले हैं। जिस तरीके से यहां पर कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट में ये याचिका दायर की जाएगी uddhav thackeray की, कि यहां पर जो शिवसेना है उसके हकली, असली मालिक जो है वो uddhav thackeray ही हैं। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले और आदेश कई दिनों से वेबसाइट पर सार्वजनिक किए जा रहे थे, लेकिन मामले की सुनवाई जो है उस दौरान देखा गया कि वकील और जज द्वारा बोले गए हर वाक्य को सार्वजनिक किया जाएगा। इस सुप्रीम कोर्ट का इसको अहम कदम बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर इस बात को कहा है। आपको बता दें कि यहां पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई की मदद से किया जाएगा। तमाम खुलासों को लेकर यहां पर जो बातें uddhav thackeray कह रहे हैं उनको भी सुना जाएगा। लेकिन बड़ी बात यह है कि क्या uddhav thackeray जो एक सपना देख रहे हैं शिवसेना को अपने पास लाने की, क्या आस आएगा? क्या सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला uddhav thackeray के पक्ष में आएगा? ये देखना बाकी रहेगा, क्योंकि लगातार अगर देखा जाए तो मातोश्री जो भवन है उस मातोश्री भवन से भी कहीं ना कहीं जो ग्राउंड फ्लोर है वो एकनाथ शिंदे का हो जाएगा। इसके साथ ये भी कहा जा रहा है कि लगभग 364 करोड़ की संपत्ति चल और अचल ये भी एकनाथ शिंदे की हो जाएगी। तो यहां पर एक के बाद एक झड़ा बड़ा जो झटका है वो लगता हुआ नजर तो आ ही रहा है। यहां पर संजय राउत भी बड़ी बात कहते हुए नजर आए हैं। संजय राउत ने कहीं ना कहीं चुनाव आयोग पर सवाल खड़े किए हैं, बीजेपी सरकार पर सवाल खड़े किए हैं। पहले आप इस वीडियो को देखिए जिसमें संजय राउत बड़ा खुलासा करते हुए नजर आ रहे हैं।
उसमें गलत क्या है? जिस तरह से शिवसेना को तोड़ने के लिए हजारों कोटि रुपया, करोड़ रुपया खर्चा किया गया, शिवसेना ये महाराष्ट्र का स्वाभिमान और अस्मिता है। balasaheb thackeray ने शिवसेना बनाई थी महाराष्ट्र के स्वाभिमान के लिए, यहाँ के जो भूमिपुत्र है उनके न्याय के लिए। वो शिवसेना तोड़कर, खरीद कर आप लोग जिस प्रकार से विकट हास्य कर रहे हो तो उसका मतलब क्या होता है? महाराष्ट्र के दुश्मन कोई भी हो, एक जमाने में हमने दिल्ली के कांग्रेस नेताओं से भी यही लड़ाई की थी। आज कोई नया कांग्रेस वाला बन गया है उनका मुखौटा पहनकर, तो जरूर हम उनसे भी लड़ेंगे। हर राज्य के, हर प्रांत के अपनी अस्मिता और स्वाभिमान होता है। और शिवसेना balasaheb thackeray जी की, uddhav thackeray जी की, ये इस महाराष्ट्र की, इस भूमि का स्वाभिमान और अस्मिता है। आप उनके ऊपर अगर हमला कर देंगे, उनको ख़त्म कर देने की कोशिश करेंगे, लेकिन शिवसेना ख़त्म नहीं होगी भाई। ये अंगार है, ये अंगार है, आग है, ये नहीं बुझेगी।
तो देखा आपने इस वीडियो को, इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लग गया होगा कि आखिर संजय राउत क्यों भड़क रहे हैं, संजय राउत गुस्सा क्यों है, क्योंकि संजय राउत वही नेता हैं जो अभी आ, कुछ दिन पहले जो है आ, पुलिस से छूट कर आए हैं, उनको जमानत मिली है। इसके साथ साथ आपने देखा कि संजय राउत uddhav thackeray के साथ देते हुए हमेशा से नजर आए हैं। लेकिन बड़ी बात ये निकल कर आती है कि महाराष्ट्र के आगामी यानी कि 2024 की विधानसभा चुनाव में क्या होगा, कैसे यहाँ पर uddhav thackeray अपने आप को मजबूत करेंगे, कैसे यहाँ पर एकनाथ शिंदे के साथ जो है चुनौती के साथ लड़ते हुए नजर आएंगे और जनता का दिल कैसे जीतेंगे। आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि संजय राउत की बात से आप कितना सहमत हैं और सुप्रीम कोर्ट का फैसला किसके पक्ष में आ सकता है। आज की इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देखते रहिए SPN9news।